Hello, good morning all of you. सभी प्यारे साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं Vivek Kumar UV competitions YouTube channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, रोजाना की तरह मैं लेकर हाजिर हूं अपने चैनल UV Competitions पर Daily Current Affairs GK। आज 19 मार्च 2020 के current affairs की हम बात करते हैं। साथियों, यह हमारा Daily Current Affairs का डोज नंबर 14 है। साथियों, यदि अभी तक आपने हमारा चैनल UV Competitions Subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल UV Competition को Subscribe करें और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारे द्वारा दिए गए अपडेट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहे। हमारा यह current affairs MCQ multiple choice questions में है, साथ ही साथ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए जाएंगे और उनका एक्सप्लेनेशन भी दिया जाएगा। इसके अलावा यदि आप राजस्थान जीके और मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए अनअकैडमी ऐप पर मुझे फॉलो करें। अनअकैडमी ऐप पर फॉलो करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। शुरू करते हैं आज का current affairs क्वेश्चन संख्या फर्स्ट से। निम्नलिखित में से किसे पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन पीएफसी का नया अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक एमडी एंड सीईओ बनाया गया है? ऑप्शन ए हरदीप सिंह पुरी को, ऑप्शन बी रविंदर सिंह ढिल्लन को, ऑप्शन सी प्रद्युमन सिंह को, ऑप्शन डी अमित कक्कड़ को। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी रविंदर सिंह ढिल्लन को। वर्तमान में यह पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन लिमिटेड में निदेशक परियोजना लोक शिकायत के रूप में कार्यरत है और इन्हें अब नया अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक बनाया गया है पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन पीएफसी का। पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन की बात की जाए तो पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन लिमिटेड एक भारतीय वित्तीय संस्थान है जो 1986 में स्थापित होने वाला यह संस्थान भारतीय पावर क्षेत्र की वित्तीय रीढ़ माना जाता है। पीएफसी को जून 2007 में नवरत्न सीपीएसई की उपाधि दी गई थी और आरबीआई द्वारा 28 जुलाई 2010 को इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी के रूप में वर्गीकृत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या दो, मराठी के लोकप्रिय अभिनेता जयराम कुलकर्णी का निधन हो गया है। वह महाराष्ट्र के किस जिले से संबंधित है? Option A Solapur, option B Nagpur, option C Akola और ऑप्शन डी अमरावती।
जयराम कुलकर्णी महाराष्ट्र के सोलापुर जिले में बरसी तहसील से संबंधित है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए सोलापुर। जो जयराम कुलकर्णी है उन्होंने 150 से अधिक फिल्मों में काम किया था, जिनमें चल रे लक्ष्य या मुंबेला, आसी ही बन नावम्बी, थरथरा, रंगत संगत फिल्में काफ़ी लोकप्रिय थी उनकी। और उनकी हाल ही में जो रिलीज फिल्म हुई थी, जो आखिरी फिल्म थी, वह थी आयुष याचा आयुषी, जो कि हाल ही में रिलीज हुई थी। उनका हाल ही में निधन हो गया है। वह सोलापुर जिले में बरसी तहसील के रहने वाले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या तीन, भारत के किस पूर्व मुख्य न्यायाधीश को राज्यसभा के लिए मनोनीत किया गया है? Option A R M Lodha, option B Ranjan Gogoi, option C Sharad Arvind Bobde, option D H J Kania. तो इसका राइट आंसर है भारत के मुख्य न्यायाधीश, पूर्व मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने राज्यसभा के लिए मनोनीत किया है। तो option B is right answer, Ranjan Gogoi. साथियों, रंजन गोगोई भारत में छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश थे, जो नवंबर 2019 में रिटायर हुए थे और अपने कई ऐतिहासिक निर्णयों के लिए जाने जाते हैं। इनके रिटायर होने के बाद शरद अरविंद बोबड़े को सैतालीसवां सैतालीसवां मुख्य न्यायाधीश बनाया गया है सुप्रीम कोर्ट का। अनुच्छेद 80 के खंड तीन के तहत राष्ट्रपति के पास विशेष ज्ञान वाले व्यक्तियों को राज्यसभा के लिए मनोनीत करने की शक्तियां होती है। अर्थात राज्यसभा के लिए राष्ट्रपति 12 लोगों को मनोनीत कर सकता है और यह जो 12 व्यक्ति हैं वो विज्ञान, कला, साहित्य और समाज सेवा इत्यादि में विशेष ज्ञान वाले होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या चार, 2019-20 में रक्षा उपकरणों की खरीद के लिए रक्षा मंत्रालय के अनुबंधों में भारतीय कंपनियों का हिस्सा कितना है? ऑप्शन ए सत्तर पॉइंट पचास प्रतिशत, ऑप्शन बी तिहत्तर पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत, ऑप्शन सी पिचहत्तर पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत, ऑप्शन डी छिहत्तर पॉइंट तीस प्रतिशत। तो इसका राइट आंसर है रक्षा उपकरणों की खरीद के लिए रक्षा मंत्रालय के अनुबंध में भारतीय कंपनियों का हिस्सा है पिचहत्तर पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत। यह हिस्सेदारी 2015-16 में थी उनतालीस पॉइंट जीरो छह प्रतिशत थी, जो 2019-20 में बढ़कर पिचहत्तर पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत हो गई है। तो राइट आंसर है ऑप्शन सी पिचहत्तर पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत। इसका कारण क्या है? क्योंकि रक्षा मंत्रालय स्वदेशी रूप से निर्मित उपकरणों की खरीद पर बल दे रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या पांच, किस राज्य की सरकार ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए ब्रेक द चेन नामक से एक विशाल हैंड वॉशिंग अभियान शुरू किया है? ऑप्शन ए राजस्थान की सरकार ने, ऑप्शन बी दिल्ली सरकार ने, ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश सरकार ने, ऑप्शन डी केरल सरकार ने। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी केरल सरकार ने। यह जो अभियान है ब्रेक द चैन, इसका उद्देश्य लोगों को सार्वजनिक और व्यक्तिगत स्वच्छता के महत्व के बारे में शिक्षित करना है। और इस अभियान के अंतर्गत सरकार द्वारा सार्वजनिक स्थानों जैसे रेलवे स्टेशनों के प्रवेश और निकास द्वार पर हाथ धोने के हैंडवाश की बोतलों के साथ पानी के नल लगाए जाएंगे तथा इसके अलावा राज्य में सभी कार्यालयों में सैनिटाइजर भी उपलब्ध कराए जाएंगे। साथियों, कोरोना वायरस इस समय महामारी के रूप में चल रहा है, जिसका कि कोई इलाज नहीं है। महामारी ऐसी बीमारी होती है जिनका केंद्र और राज्य सरकार के पास किसी प्रकार का कोई इलाज नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या छह, इनमें से किसे बजाज ऑटो द्वारा कंपनी का एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है? Option A Rahul Bajaj, option B Rajiv Bajaj, option C Geeta Piramal और ऑप्शन डी राहुल मदान। साथियों, बोर्ड द्वारा राजीव बजाज को 1 अप्रैल 2020 से अगले पाँच साल की अवधि के लिए दोबारा से इस पद पर नियुक्त किया गया है, यानी कि एमडी और सीईओ दोबारा से बनाया गया है। इनका कार्यकाल 31 मार्च 2020 को खत्म होने वाला है और उसके बाद अगले पाँच साल के लिए इन्हें फिर से नियुक्त कर दिया गया है। तो option B is right answer, Rahul बज, सॉरी राजीव बजाज। साथियों, Rajiv Bajaj option B is right answer. और वहीं इस बैठक में जो ये बैठक हुई थी ऑटो कंपनी की, उस बैठक में गीता पीरामल को बजाज ऑटो के स्वतंत्र निदेशक के रूप में नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात, किस राज्य में दुनिया की पहली उड़ने वाली कार पाल वी लिबर्टी बनाई जाएगी? ऑप्शन ए राजस्थान में, ऑप्शन बी मध्य प्रदेश में, ऑप्शन सी गुजरात में, ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश में। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी गुजरात राज्य में दुनिया की पहले उड़ने वाली कार पाल वी लिबर्टी बनाई जाएगी। पाल वी का पूरा नाम क्या है? पूरा नाम है पर्सनल एयर लैंड व्हीकल। और पाल वी लिबर्टी कार और ऑटो जीरो या जायरोप्लेन में से मिलकर बना है। पालवी फ्लाइंग कार में दो इंजन लगे होंगे जो सड़क पर 160 किलोमीटर की गति से दौड़ सकेगी और हवा में 180 किलोमीटर की गति से उड़ सकेगी। कार केवल तीन मिनट में उड़ान वाहन में बदल जाएगी और एक बार ईंधन फुल भरने पर 500 किलोमीटर की दूरी तय करेगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या आठ, किसे गूगल क्लाउड द्वारा भारत में कंपनी का नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है? ऑप्शन ए सुंदर पिचाई को, ऑप्शन बी करण बाजवा को, ऑप्शन सी अरविंद कुमार को और ऑप्शन डी विवेक सिंह को। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी करण बाजवा को गूगल क्लाउड कंपनी द्वारा भारत में कंपनी का नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है। तो right answer option B Karan Bajwa. Google cloud में करण बाजवा जी सूट और गूगल क्लाउड जैसे विभिन्न कार्यक्रमों के व्यापक समाधान का प्रबंधन करेंगे। इसके अलावा वह स्थानीय डेवलपर परिस्थिति की तंत्र के सहित भारत आधारित ग्लोबल सिस्टम इंटीग्रेटर्स जीएसआई के साथ मिलकर गूगल क्लाउड के निरंतर कार्यों का संचालन करेंगे। इससे पहले करण बाजवा जो हैं वो आईबीएम के भारत और दक्षिण एशिया के प्रबंध निदेशक के रूप में कार्य कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या नौ, इनमें से किसे युगांडा में अगले भारतीय हाई कमिश्नर के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शन ए नवदीप सिंह को, ऑप्शन बी अजय कुमार को, ऑप्शन सी अशोक सैनी को और ऑप्शन डी राजन पाठक को। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी अजय कुमार को युगांडा में अगले भारतीय हाई कमिश्नर के रूप में नियुक्त किया गया है। वर्तमान में अजय कुमार जो है विदेश मंत्रालय में संयुक्त सचिव के पद पर कार्यरत हैं। और युगांडा की बात की जाए तो युगांडा अफ्रीकी महाद्वीप के सबसे गरीब देशों में शामिल है, क्योंकि यहाँ की एक तिहाई जनसंख्या अंतर्राष्ट्रीय गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने को मजबूर है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन संख्या दस, किस राज्य की सरकार ने कौशल सतरंग योजना शुरू की है? ऑप्शन ए राजस्थान सरकार ने, ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश सरकार ने, ऑप्शन सी महाराष्ट्र सरकार ने, ऑप्शन डी गुजरात सरकार ने। साथियों, युवाओं के विकास, रोजगार, स्वरोजगार प्रशिक्षण को कौशल युक्त श्रम शक्ति के रूप में विकसित करने तथा रोजगार के अधिक अवसर उपलब्ध कराने के लिए कौशल सतरंग योजना का शुभारंभ किया गया है और यह योजना उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा शुरू की गई है। इस योजना में मुख्यमंत्री अप्रेंटिस प्रमोशन योजना के तहत उत्तर प्रदेश सरकार ने इस योजना के लिए 100 करोड़ और कौशल प्रशिक्षण और पच्चीस सौ रुपये प्रति माह वजीफे के रूप में प्रदान करने का प्रावधान किया है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश सरकार। तो साथियों, ये था आज का current affairs GK जो कि आपकी सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो please like, comment, share and subscribe UV competition channel और साथ ही साथ हमें अनअकैडमी, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो करें। और इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां से आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much, धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।